पहला क्वेश्चन है vascular tissue are present in bryophytes और ट्रू और फॉल्स के बारे में बताना। तो पहला जो क्वेश्चन है वो गलत है, क्योंकि यहाँ से हम देख सकते हैं कि टेरिडोफाइट्स में evolutionary they are first terrestrial plant to possess a vascular tissue xylem and phloem. तो ये टेरिडोफाइट्स में फर्स्ट टाइम आया था जाइलम एंड फ्लोएम। तो ये हमारा जो पहला क्वेश्चन है कि vascular tissue are present in bryophytes और नॉट, तो ये वस्कुलर टिश्यू सिर्फ पहले टेरिडोफाइट्स में आया था, मतलब ब्रायोफाइट में प्रेजेंट नहीं था। फिर दूसरा क्वेश्चन है the spores germinate to give rise to inconspicuous small but multicellular free living mostly non photosynthetic thalloid gametophyte called prothallus. मतलब हमें बताना ये गलत है या सही है। तो टेरिडोफाइट में ही हम यहाँ से देख सकते हैं कि यहाँ पे लिखा है last line, the spores germinate to give rise to inconspicuous small but multicellular, ये free living and mostly photosynthetic thalloid gametophyte called prothallus. But हमने क्वेश्चन में यहाँ पे लिखा है सिर्फ कॉन्शियस दिया था, इसलिए मैंने रेड पेन करके यहाँ पे इन लिखा है। तो असली आता है कि हमें मतलब ये याद रखना है कि spore germinate to give rise to inconspicuous, मतलब कॉन्स्पिशियस की जगह इन इनकॉन्स्पिशियस आता है। स्मॉल बट मल्टी सेल्यूलर ये सही है, फ्री लिविंग भी सही है, ये याद रखना है कि फ्री लिविंग होता है ऐसे। और मोस्टली नॉन फोटोसिंथेटिक नहीं आता, फोटोसिंथेटिक आता है थैलोइड गैमेटोफाइट कॉल्ड प्रोथैलस। फिर थर्ड क्वेश्चन है नेम द माइक्रोस्कोपिक एंजियोस्पर्म। तो देखो एंजियोस्पर्म में यहाँ से हमें मिलता है the range in size from tiny almost microscopic Wolffia to tall trees of eucalyptus over 100 metre. मतलब यहाँ से एंजियोस्पर्म, अ, बहुत छोटे भी हो सकते हैं, उसकी साइज वॉल्फिया मतलब वो माइक्रोस्कोपिक भी हो सकते हैं और 100 मीटर तक बड़े भी हो सकते हैं। मतलब हमें ये दोनों याद रखना है कि माइक्रोस्कोपिक वॉल्फिया होता है और जो एंजियोस्पर्म में हाईएस्ट होता है यूकेलिप्टस वो 100 मीटर तक भी। फिर, अ, क्वेश्चन है question 4, Phaeophyceae store food in the form of. तो वो मैनिटॉल और लेमिनारिन के फॉर्म में फूड स्टोर। देखो हम देख सकते हैं कि ये फियोफाइसी में जो वो स्टोर फूड करते हैं in the form of mannitol and laminarin. हम और अगर आगे भी देखें तो क्लोरोफाइसी स्टार्च में करती है। फिर रोडोफाइसी फ्लोइडन स्टार्च वो होता है similar to amylopectin and glycogen. मतलब आप भी ऐसे कर सकते हैं कि मतलब कुछ अपना शॉर्ट बना सकते हैं क्योंकि ताकि आपको ये पूरा पैराग्राफ नहीं पढ़ना पड़े। जब एक बार पढ़े पैराग्राफ तो कुछ अपना शॉर्ट बना लीजिए और साइड में लिख लीजिए ताकि वो आप जल्दी पढ़ सके बाद में रिवीजन के टाइम पे। फिर क्वेश्चन 5 है is there any difference between rhizoid of liverwort and Funaria? Yes different है। यहाँ पे लिखा है मैंने राइजोइड और ये लाइवरवर्ट में क्या होता है और फुनारिया में क्या होता है। तो लाइवरवर्ट में और राइजोइड होते हैं वो यूनिसेल्यूलर एंड अनब्रांच होते हैं, फुनारिया में वो मल्टी सेल्यूलर एंड ब्रांच होते हैं।
देखो ये है लाइवरवर्ट और इसके जो ये ये राइजोइड है वो, वो होते हैं यूनिसेल्यूलर और अनब्रांच होते हैं। और ये मतलब इवोल्यूशन के टाइम के टाइम के मतलब पहले आया था और बाद में मॉडिफाई होके फिर जब मॉस आया तो उसमें मॉस का एग्जांपल है फुनारिया। तो फुनारिया में अगर देखते हैं तो उसका जो राइजोइड है वो होता है मल्टी सेल्यूलर एंड ब्रांच होता है। Thank you.